अगर ये steps follow करोगे तो आप बना सकते हो घर पर ही बिल्कुल perfect कुल्चा तो सबसे पहले 4-5 cup मैंदा ले लो और इस तरह बीच में जगा बना के डाल दो 1 spoon शक्कर, 1 spoon नमक, 2 spoon खटी दही, 1 चौथाई teaspoon baking soda, 1 teaspoon baking powder और 2 spoons refined oil अच्छे से mix कर लेंगे सब चीजों को और थोड़ा थोड़ा गुनगुना दूट डाल के आटा गुंत लेंगे, आटे को अच्छे से पटक पटक कर और stretch करके गुंत ना है, तब भी हमारा कुल्चा एक तम soft or floppy बनेगा, फिर डो को ऐसे गोला बना के उसके उपर refined oil लगा कर एक घंटेकली सेट होने रख देंगे, अब एक मोटी सी ग्लोई तोड़ेंगे, थोड़ा मैदा डस्ट करेंगे और छोटी सी रोटी बना लेंगे, उसके एक साइट कलॉंजी और धनिया पता लगा कर हातों की हेल्प से चिपका लेंगे, आप बेलन का भी यूज कर सकते हो फिर गरम तवेबर प्लेन साइट को डालेंगे और थोड़े पानी के छीटे देंगे, कवर करके दो मिनिट सेखेंगे, पलट कर देखेंगे और दूसरी साइट से भी सेख लेंगे, देखें कितना परफेक्ट कुल्चा बना है, तो आप भी इस तरीके से बनाएए और घर पर ही टेस्टी टेस्टी छोले कुल्चे के मजे लीजी, थैंक्स फर वाचिंग, बाई!